नमस्कार, मैं राष्ट्रीय बाल विकास से जेपी सिंह। आज एक बिल्कुल नए तरीके का टॉपिक लेकर मैं हाजिर हुआ हूँ, जिसमें हम लोग हर राज्यों में घूमेंगे और जो new education policy है उसके तहत सरकार कहती है कि अपने रीजनल लैंग्वेज में पढ़ाई होनी चाहिए। तो आज हम बच्चे से केवल रीजनल लैंग्वेज में ही बात करेंगे और हम देखेंगे कि वो कितना रीजनल लैंग्वेज समझ रहा है और कितनी रीजनल लैंग्वेज में वो बात करना चाह रहा है, उसी पे हम बात करेंगे। अभी हम देखते हैं यहाँ कोई बच्चा मिलेगा, हम gwalior में हैं, अभी बात करते हैं। अभी हमको एक बेटी मिली है, उससे हम जानेंगे कि वो क्या कहती है। क्या नाम है तुम्हारा?
Ritika Chauhan.
Ritika Chauhan. किस क्लास में पढ़ती हो?
11th।
11th में। कौन सा सब्जेक्ट ले रखा है?
Maths, physics, chemistry, maths.
Physics, chemistry और मैथ इन्होंने ले रखा है। ये gwalior में किस स्कूल में पढ़ती हो?
Greenwood Public School, Adityapuram, Gwalior.
English medium है?
हाँ, इंग्लिश मीडियम है।
ये इंग्लिश मीडियम स्कूल की बेटी है और अब हम इससे जानेंगे, क्या तुमको पता है कि रीजनल लैंग्वेज में पढ़ाई करानी पड़ेगी? माने Nai Siksha Niti के तहत हमारे क्लासें जो हैं वो रीजनल लैंग्वेज में लगेंगी, क्या ये पता है?
हाँ, ये पता है। अभी वो जो new education policy आई है उसके हिसाब से 2023 से it's compulsory कि स्टार्टिंग में बच्चों को उनकी रीजनल लैंग्वेज में ही पढ़ाया जाए, जिससे वो ज़्यादा अच्छे तरीके से उस चीज़ को अंडरस्टैंड कर पाएँ, कॉन्सेप्ट्स को।
तो क्या तुम कुछ रीजनल लैंग्वेज यहाँ के बारे में जानती हो gwalior की?
मैं तो शुरू से इंग्लिश मीडियम में पढ़ी हूँ, तो इसलिए यहाँ की इतनी रीजनल लैंग्वेज मुझे आती नहीं है। एंड मैं वैसे ही बाहर रहती थी, तो यहाँ की मतलब इतनी लैंग्वेज मुझे पता नहीं है।
इस लैंग्वेज के बारे में इन्हें ज़्यादा पता नहीं है क्योंकि ये इंग्लिश मीडियम की छात्रा रही है, इसलिए कोई बात नहीं। अभी हम इनसे कुछ जीके पे बात कर लेते हैं। क्या आपको पता है हमारे पहले प्रधानमंत्री का नाम?
प्रधानमंत्री का जवाहरलाल नेहरू।
Very good. और क्या आपको पता है पहले राष्ट्रपति का नाम?
डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद।
ठीक है। और प्रेजेंट के राष्ट्रपति?
गो क्या था? रामनाथ कोविंद।
यस, श्री लगाया करो क्योंकि राष्ट्रपति हैं हमारे देश के, पहले माने कि प्रथम व्यक्ति हैं, इसलिए बहुत ही अच्छा लगा। लेकिन अभी हम इनसे कुछ और जानेंगे। इंग्लिश मीडियम की ये छात्रा हैं, तो ये 2 साल से स्कूल नहीं जा रही हैं, तो ये किस तरीके से एजुकेशन में पढ़ रही हैं, इसके बारे में भी हम पूछते हैं। तुम्हारा स्कूल खुल गया?
हाँ, अभी तो 1 साल से खुला है।
अच्छा, ऑनलाइन पढ़ाई हो रही है?
हाँ, अभी कोरोना के चक्कर में 1 महीना भी ऑनलाइन ही हुई है, उससे पहले ऑनलाइन ही हो रही थी।
अच्छा, तो ऑनलाइन में कोई दिक्कत हुई तुम्हें?
नहीं, ऐसी तो कुछ नहीं, बट हाँ वो नेटवर्क इशू के चक्कर में कभी कभी पूरी क्लास चली जाती थी, सो इसलिए इतने अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आते थे।
नेटवर्क का एक बहुत बड़ा इशू है। ये तो मैन gwalior में रह रही है तब भी यहाँ पे इशू है, ये इशू हर जगह है। तो हम उम्मीद करेंगे सरकार से भी कि ये नेटवर्क, ऑनलाइन एजुकेशन में नेटवर्क के बारे में ज़रूर ध्यान रखें। अभी हम किसी और बच्चे से बात करते हैं। क्या नाम है तुम्हारा?
अभय प्रताप सिंह चौहान।
अच्छा, किस क्लास में पढ़ते हो?
मैं नाइन्थ में।
9th में।
हाँ।
किस स्कूल में पढ़ते हो?
Green road public school, Adityapuram.
Gwalior में।
हाँ, gwalior में।
अच्छा, तो Nai Sikshaniti आ रही है, इसके बारे में तुम्हें पता है?
हाँ, पता है, अभी ऑनलाइन पता चल जाता है सब कुछ अब तो।
अच्छा, तो माने तुम ऑनलाइन समाचार देखते हो या ये?
ये जो बेसिक नॉलेज जो चाहिए होती है ना डे टू डे लाइफ की, और कुछ न्यूज़ एक्स्ट्रा ज़्यादा अच्छी न्यूज़ आ रही है या फिर जो मेन इंपॉर्टेंट न्यूज़ है खाली वही।
हम्म हम्म
ऐसे नहीं कि मैं जैसे कोई पॉलिटिकल पार्टी न्यूज़ देखता हूँ, ऐसे नहीं देखता।
अच्छा, बहुत ही बढ़िया। कम से कम तुम अपनी जो न्यूज़ है सरकार आप लोगों के बारे में दे रही है उसको देख रहे हो, ये अवेयरनेस बहुत ही बढ़िया है। चलो हम आपसे बात करते हैं, क्या तुमको यहाँ की gwalior की मदर लैंग्वेज आती है?
नहीं, चूँकि यहाँ पे कभी कोई बोलता भी नहीं है, बोलता है तो पता नहीं है। पहले मैं राजस्थान में रहता था, तो वहाँ पे भी ऐसे नॉर्मल हिंदी हिंदी बोलते हैं, तो यहाँ पे भी हिंदी बोलते हैं, तो पता है कुछ नहीं होता।
लेकिन अब सरकार ये चाहती है कि जो मदर लैंग्वेज है वो ख़त्म ना हो, वो भी हमारे संस्कृति का हिस्सा रहे, वो ख़त्म ना हो।
हम्म।
यदि इस तरीके से होगी तो धीरे धीरे सब हिंदी बोलने लगेंगे और मदर लैंग्वेज ख़त्म हो जाएगी।
हम्म।
इसलिए सरकार चाहती है कि मदर लैंग्वेज में पढ़ाई हो।
हम्म।
चलो कोई बात नहीं, अभी हम आपसे कुछ जीके की बात बोलते हैं। क्या तुमको राष्ट्रगान आता है?
हाँ।
सुना सकते हो?
हाँ हाँ।
सुनाओ।
जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध अरे भूल गया मैं आगे का।
ओहो, भूल क्यों गए?
सॉरी, बहुत टाइम से रिवाइज नहीं किया ना, मतलब पहले स्कूल में होता था, अब तो होता ही नहीं, 2, 3, 4, 5, 2, 4, 5 साल से।
क्यों नहीं होता?
मैं स्कूल में वो ही लगते ना,
क्लास नहीं लगती?
असेंबली नहीं लगती अब।
अच्छा चलो, क्या तुम ये बता सकते हो ये लिखा किसने?
रविन्द्रनाथ टैगोर ने।
अच्छा, तो एक बार फिर कोशिश करो कि तुम उसको गा सको।
अभी तो यार रिमेम्बर नहीं हो रहा मुझे, थोड़ा सा याद।
अच्छा, कोई बात नहीं। ये बच्चे 2 साल से स्कूल न जाने की वजह से हर चीज़ भूलते जा रहे हैं, हर चीज़। इंग्लिश मीडियम में पढ़ने वाले बच्चे ये भी भूल गए तो कि राष्ट्रगान भी भूल गए। इसमें इनकी कोई गलती नहीं है। दरअसल 2 साल से जो हमारे एजुकेशन खराब हो रहा है ऑनलाइन पढ़ाने के चक्कर में, तुम्हें स्कूलों से दूर हो गए हो, तो इसमें क्या तुम्हें अच्छा लगता है घर में पढ़ना?
नहीं, इतना बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आते और इतना मज़ा भी नहीं आता पढ़ने में। तब और समझ में तो ऐसे आ रहा है कि ऐसे पहले ही पढ़ते, लेकिन अभी इतना अच्छा समझ में नहीं आता और इतना कि हम लाइव देख पाएँ चीज़ों को, एक्सपेरिमेंट कर पाए साइंस वगैरह में पढ़ने के लिए, तो इतना नहीं हो पाता, मतलब ऑलमोस्ट।
क्या तुमको तुम्हारे यार दोस्त याद आते हैं?
नहीं, वो तो इतने याद नहीं आते हैं।
अच्छा, तो क्या तुम कमी महसूस करते हो कि बिना उनके पढ़ना अच्छा नहीं लगता?
हाँ, चूँकि अगर कोई साथ में पढ़ रहा है तो कौन सा समझ लो उससे, कुछ पूछ लो उससे, नहीं आ रहा तो उससे पीछे बात कर लो कि हमें ये समझ में नहीं आ रहा मैम क्या पढ़ा रही है ऐसा कुछ। तो ये ऐसे ऑनलाइन में नहीं हो पाता ना ऐसा।
अच्छा, चलो बहुत ही अच्छी बात है। अभी हम कुछ और बच्चों से बात करेंगे और कुछ कोशिश करेंगे। ज़्यादातर gwalior में हमने पाया कि सारे बच्चे ज़्यादातर इंग्लिश मीडियम में पढ़ते हुए मिले, हिंदी मीडियम के अभी बच्चे मिले नहीं हैं, क्योंकि सब शादियों में व्यस्त हैं और इधर छुट्टियां चल रही हैं, स्कूल अभी खुले नहीं हैं। अभी फिर हम जानने की कोशिश करेंगे कि मदर लैंग्वेज कैसी और कितनी ये सुंदर है और कैसे बच्चे बोल पाते हैं। अच्छा, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम मृत्युंजय है।
किस क्लास में पढ़ते हो
मैं फिफ्थ क्लास में पढ़ता हूँ।
और किस स्कूल में पढ़ते हो?
ECS bagless school.
तो आप रहते कहाँ हो?
मैं CB colony में रहता हूँ, एक gwalior में।
gwalior में।
हाँ।
ठीक है, बहुत अच्छी बात है। ये जो नई शिक्षा पॉलिसी है, इसके तहत सरकार चाहती है कि एक लैंग्वेज तुम अपने रीजनल भाषा में लो, उसी में पढ़ाई हो। क्या तुमको रीजनल भाषा आती है?
मेरे को नहीं आती।
तो तुम कैसे पढ़ोगे?
अब मेरे को भाषा सीखनी नहीं है क्योंकि मेरे को अच्छी नहीं लगती gwalior की भाषा।
अच्छा, आप देखें इस बच्चे को gwalior की भाषा अच्छी नहीं लगती, ये gwalior की भाषा को सीखना नहीं चाहता। चलो कोई बात नहीं, अच्छी बात है, हम आपका सरकार तक पहुंचाएंगे। हम आपसे एक क्वेश्चन करना चाहते हैं कि हमारे पहले प्रधानमंत्री कौन थे?
प्रधानमंत्री, हमारे पहले प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू।
हाँ, बहुत ही सुंदर जवाब। हमारे पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे। क्या आप पहले राष्ट्रपति को भी जानते हैं?
पहले राष्ट्रपति को मैं नहीं जानता।
कोई बात नहीं, आप पहले राष्ट्रपति को नहीं जानते हैं तो क्या पहले शिक्षा मंत्री जो थे उन्हें भी जानते हैं?
मैं नहीं जानता।
क्या आप अब प्रेजेंट में जो हमारे राष्ट्रपति हैं उनका नाम जानते हैं?
रामनाथ कोविंद।
और हमारे प्रधानमंत्री
नरेंद्र मोदी।
और हमारे शिक्षा मंत्री?
शिक्षा मंत्री को नहीं जानता।
ये हमारे शिक्षा मंत्री को नहीं जानते जिनके तहत ये मंत्रालय चल रहा है। लेकिन कोई बात नहीं, हम कोशिश करेंगे इनसे कुछ और जानने की। क्या तुमको ये हमारा राष्ट्र गान कौन सा है,
हमारा नेशनल एंथम है जनगण मन।
क्या तुमको आता है?
हाँ आता।
तो सुनाओ।
जनगण मन।
पहले कैसे खड़े होते हैं जनगण मन के लिए?
ऐसे।
हाँ, आप सुनाओ।
जनगण मन अधिनायक जय है भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा, उच्चल जलधि तरंगा, तव शुभ नामे जागे तव शुभ नामे आगे, गाए तव जय गाथा, जनगण मन अधिनायक जय है भारत भाग्य विधाता।
बहुत ही अच्छी बात है आपने यह सुनाया। क्या आपको इनके राइटर का नाम पता है?
इनके राइटर का नाम नहीं पता।
तो आप हमारा चैनल देखते रहें, आपको हमारे राइटर का नाम भी पता लगेगा। 2 सालों से कोरोना है। कोरोना काल का ये एक ऐसा चरण है जिसके तहत बच्चा हर चीज़ भूलता जा रहा है, स्कूल वो जा नहीं रहा है, हर चीज़ भूल जाता। क्या तुम्हें पहले याद था?
हाँ, पहले याद था थोड़ा बहुत। हाँ, सबको याद था।
और आप भूल रहे हो?
हाँ, भूल रहा हूँ।
चलो, बहुत ही अच्छा लगा इस बच्चे से बात करने पे। इसे रीजनल लैंग्वेज से कोई लगाव नहीं है। आगे हम देखते हैं और बच्चे से बात करते हैं। क्या नाम है तुम्हारा?
My name is Ankit Sharma.
Ankit Sharma. और तुम कहाँ रहते हो?
गोली मंदिर।
गोले मंदिर कहाँ है ये?
जो उधर साइड है।
gwalior में?
हाँ।
तो ये gwalior गोले मंदिर में रहता है। किस क्लास में पढ़ते हो?
7th।
7th class में। सरकारी में या प्राइवेट में?
प्राइवेट।
प्राइवेट में। आपको पता है Nai Sikshaniti आने वाली है, जिसके तहत सरकार आने वाले साल से शिक्षा को बदलेगी। शिक्षा का पैटर्न वो ऐसा करना चाह रही है कि जैसे तुम 7th में पढ़ रहे हो तो तुमको एक रीजनल लैंग्वेज में आपको कोई सब्जेक्ट लेना है। तो क्या हम आपसे हिंदी में बात करेंगे, क्या तुम gwalior की बोली जाने वाली लैंग्वेज में जवाब दे सकते हो?
हाँ।
बहुत ही बढ़िया बात, ये बच्चा हमें gwalior की लैंग्वेज में जवाब देगा। तो अभी हम इससे बात करते हैं कि आपको gwalior में सबसे ज़्यादा पसंदीदा जगह कौन सी लगती है?
परसोत्तम
आप इसको gwalior की लैंग्वेज में बताएं कि हमें जू पसंद है या कैसी लैंग्वेज यहाँ बोली जा रही है, गांव की लैंग्वेज, जो यहाँ की लोकल लैंग्वेज है। बोल पा रहे हो? कुछ आप बताओ, gwalior में कोई लैंग्वेज है या हिंदी बोली जाती है?
हिंदी बोली जाती है।
हिंदी भी किस तरीके की होती है? यहाँ का पसंदीदा कोई गाना हो, कोई चीज हो, वो सुनाओ।
मेरे को नहीं।
कुछ भी नहीं। तो मैं जो पाठशाला में तुम लोग आपस में बातें करते हो तो वो किस हिंदी में करते हो या gwalior की लैंग्वेज में?
हिंदी में।
हिंदी में। तो माने तुम्हारे यहाँ लैंग्वेज का कोई प्रॉब्लम नहीं माने। अच्छा, कोई बात नहीं। तो क्या तुम ये बता सकते हो हमारे पहले प्रधानमंत्री कौन थे?
महात्मा गांधी।
कौन थे
महात्मा गांधी।
पहले राष्ट्रपति? कौन थे ये पता है?
राष्ट्रपति।
राष्ट्रपति तो महात्मा गांधी थे।
राष्ट्रपति भी महात्मा गांधी थे। आप किस क्लास में पढ़ते हो?
फिफ्थ।
फिफ्थ में। किस स्कूल में?
उज्ज्वल यशस्विनी विद्यापीठ में।
क्या सरकारी है या प्राइवेट?
प्राइवेट।
तुम एकदम कॉन्फिडेंस से कह रहे हो कि राष्ट्रपति भी महात्मा गांधी और प्रधानमंत्री भी महात्मा गांधी थे,
राष्ट्रपति नहीं है महात्मा गांधी।
तो क्या थे महात्मा गांधी?
महात्मा गांधी।
तुम दोनों को राष्ट्र गीत आता है?
नहीं।
राष्ट्रगान आता है?
नहीं।
5 साल से तुम राष्ट्रगान रोज सुबह गाते हो, क्या तुम्हें आता है? तुम बताओ, आता है तुमको?
हाँ।
सुना सकते हो? सुनाओ।
पुराने।
तो आता ही नहीं है। तुमने क्यों कहा आता है? क्यों कहा बताओ, क्यों कहा? ये कहो ना मुझे नहीं आता। तुम भूल गए क्या? फिर क्यों नहीं आता तुमको राष्ट्रगान? हमारा चैनल देखना, उसके अंदर बच्चे कैसे सुनाते हैं जरूर याद करना, ठीक है? क्या नाम है तुम्हारा?
Piyush Baghel.
Piyush Baghel, 6th class. School का क्या नाम है?
DPA।
DPA। DPA कहाँ पे?
यही यहाँ DD नगर वो कॉम्प्लेक्स पे।
gwalior में।
हाँ।
यहाँ पढ़ते हो?
हाँ।
अच्छा, क्या आपको यहाँ की लोकल लैंग्वेज आती है?
मतलब
लोकल मातृभाषा आती है?
हाँ,
तो क्या तुम मातृभाषा में कुछ बता सकते हो?
क्या बताऊँ।
gwalior के बारे में बता दो। मातृभाषा में gwalior के बारे में बताओ।
अब मुझे क्या पता क्या बताऊँ,
अरे तुम बताओ ना, gwalior में किला है, gwalior में मॉल है, gwalior में ये है, gwalior में वो है, ये बताओ, मातृभाषा में बताओ।
मैं कभी गई ही नहीं हूँ तो क्या बताऊँ।
तुम घर से निकले नहीं फिर तो कैसे घूमे हो?
निकला हूँ ना, ऐसे नहीं घूमा, कहीं घूमा ही नहीं हूँ।
अरे तुम यार कमाल है, घूमे ही नहीं हो, कैसे हो सकता है?
अरे अंकल मुझे नहीं पता मैं।
अरे सुनो, आओ तो, तुम तो भाग रहे हो।
अरे जल्दी में आया हूँ दुकान पे।
तो क्या हुआ, जल्दी में तो तुम दुनिया ही है।
तुम दुनिया ही जल्दी में है। तुम ये बताओ, तुम्हारे यहाँ के मुख्यमंत्री के बात जानते हो कौन है मुख्यमंत्री?
मैं नहीं जानता,
चलो कोई नहीं जानते। जीके आती है तुमको?
मुझे नहीं आती,
राष्ट्रगान आता है?
मुझे नहीं आता अंकल। जल्दी में जाना है मुझे घर पे।
जल्दी का क्या मतलब है? अब तुम्हारी माताजी ये यदि वीडियो देख लें तो क्या बोलेंगे?
जल्दी का मतलब क्या बोलेंगे? कुछ नहीं।
प्यार करेंगे?
अरे अंकल मैं लेने आया हूँ, मुझे लेने।
ओहो, आप देखें देखें क्या हालात है इस देश में बच्चों का। क्या नाम है तुम्हारा?
आयुष भदौरिया।
आयुष भदौरिया। किस क्लास में पढ़ते हो?
9th, नवी।
नवीं।
हाँ।
किस स्कूल में पढ़ते हो?
केंद्रीय विद्यालय नंबर 1।
केंद्रीय विद्यालय नंबर 1 का ये छात्र है और ये 9th class में पढ़ता है। क्या तुमको पता है कि अब ये एजुकेशन, Nai education policy आने वाली है?
नहीं, मुझे नहीं पता।
नहीं पता है?
नहीं पता मुझे।
ये Nai education policy अगले बार आ जाएगी 2022 में। इसके अंदर इन्होंने कंपलसरी की है कि मातृभाषा में तुम्हें पढ़ना है, सब्जेक्ट मातृभाषा में एक तुमको लेना है।
हिंदी में।
क्या तुमको मातृभाषा यहाँ की पता है?
हिंदी।
यहाँ की हिंदी है?
हाँ।
यहाँ की मातृभाषा हिंदी है। कुछ ऐसी मातृभाषा नहीं जो यहाँ पे लोकल बोली जाती हो
हिंदी वो है, मध्य प्रदेश में तो लोकल हिंदी बोली जाती है।
पूरे उसमें।
हाँ, लगभग हिंदी बोलते हैं सब लोग।
और जो कई तरीके की भाषाएं बोलते हैं समाचार चैनल, ये कैसे बोलते हैं?
हिंदी इंग्लिश यही बोलते हैं अपने मध्य प्रदेश में। बाकी तो फिर मराठी हुई, गुजराती हुई, पंजाबी हुई, बाकी और जगह पे ये भाषा बोली जाती है।
अच्छा,
हाँ।
चलो कोई बात नहीं। यहाँ की ये बच्चा बोल रहा है कोई लैंग्वेज नहीं है, रीजनल लैंग्वेज नहीं है जिसमें ये पढ़े, ये केवल हिंदी में पढ़ना जानता है। क्या आपको पहले प्रधानमंत्री का नाम पता है हमारे देश के?
पहले प्रधानमंत्री याद था नाम, जवाहरलाल नेहरू। नहीं, जवाहरलाल नेहरू नहीं याद है, मैं नाम ध्यान नहीं, याद नहीं आ रहा।
पहले तो आपने सही बताया जवाहरलाल नेहरू, फिर ध्यान क्यों नहीं आया?
कंफ्यूजन था थोड़ा।
क्या पहले राष्ट्रपति का नाम पता है?
राष्ट्रपति का नहीं पता।
क्या अब जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम पता है?
राजेंद्र प्रसाद।
अब
हाँ।
प्रेजेंट में?
हाँ।
सोच समझ के बोलो।
सोच समझ के तो बोला।
सोच समझ के बोला है, लग रहा तुम डर रहे हो।
हाँ।
किसी से नहीं है।
ये डरने की चीज नहीं है।
नहीं है।
तो तुमको राजेंद्र प्रसाद पहले प्रधानमंत्री थे या आज प्रेजेंट के प्रधानमंत्री राष्ट्रपति हैं?
पता नहीं।
तो तुम चिढ़ गए?
शायद।
क्यों चिढ़े?
पता नहीं।
क्या तुम अपनी माँ को देख के चिढ़े या हमें देख के?
पता नहीं किसको देख के चिढ़े।
नहीं तो ये बात ठीक नहीं है ना, ये जीवन में ये बात ठीक नहीं है।
एक आपका इंटरव्यू है, आप तसल्ली से सोच के दो, नहीं तो कोई जरूरी भी नहीं है।
यदि नहीं नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, आप मत बोलो, ये कोई बात नहीं है। ये यदि इस तरीके की चिढ़ होगी तो क्या समझ सकते हो कि ये जिंदगी के लिए बहुत घातक है। हमने तो कोई ऐसा क्वेश्चन भी तुमसे नहीं पूछा।
नहीं मतलब।
क्या तुमको राष्ट्रगान आता है?
हाँ।
सुना सकते हो?
हाँ, जनगण मन अधिनायक जय भारत भाग्य विधाता।
हाँ, सुना सकते हो? सुना सकते हो?
हाँ।
सुनाओ।
जनगण मन भाग्य
क्या ऐसे गाया जाता है?
राष्ट्रगान।
हाँ, कैसे गाते हैं?
राष्ट्र जन उठ के मतलब खड़े होके।
तो फिर यार बताओ, तरीके से गाओगे ना, सम्मान तरीके से गाओ।
हाँ तरीके से। हाँ सब मतलब। जनगण मन अधिनायक जय भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध हिमाचल विधाता, भारत गंगा, हिंद हिमाचल यमुना गंगा, उत्तर यमुना गंगा, जन रावे। भूल गए, बहुत दिन से स्कूल गए कहाँ है जान रहे। भूल गए, ध्यान नहीं है।
आप खुद देख लें, खुद देख लें, जो बच्चे 9-9 साल से, 8-8 साल से स्कूलों में जाके पर डे गाए जाने वाला राष्ट्र गान है, उसको भी किस तरीके से भूल चुके हैं। दरअसल क्या कोरोना काल है, 2 साल से बच्चे स्कूल नहीं गए। मैं इनकी गलती नहीं मानता किसी तरीके से, सरकार की सरासर गलती है। हर तरफ हर चीज खुली हुई है, लेकिन हमारे बच्चों को इन्होंने घर में बंद कर रखा है। ये बहुत ही गलत बात है, जो शिक्षा का स्तर बहुत ही डाउन होता जा रहा है। अभी हम किसी और बच्चे से बात करेंगे आगे। कोई नहीं, कोई आप बैठे रहो। अरे क्या नाम है तुम्हारा?
दुष्यंत भदौरिया।
दुष्यंत भदौरिया।
हाँ।
किस क्लास में पढ़ते हो?
11th class.
11th class में ये पढ़ते हैं। दुष्यंत भदौरिया जी हैं। क्या आपको पता है ये शिक्षा नीति बदल गई है?
जी हाँ।
पता है? तो इसमें सरकार कहती है कि एक लैंग्वेज आपको मातृभाषा में लेनी पड़ेगी। तो यहाँ की मातृभाषा क्या है?
हिंदी है।
यहाँ की मातृभाषा हिंदी है, हिंदी में ये पढ़ेंगे, लेकिन सरकार कहती है जो बोली जाने वाली भाषा है उसमें पढ़ना है। तो बोले जाने वाली भाषा कुछ तो अंतर होगा, या हिंदी है प्योर?
नहीं, अंतर है।
अंतर है ना? हाँ, तो ये इन्होंने बताया अंतर है। तो आप कुछ अंतर आप gwalior के बारे में बताएं अपने उस मातृभाषा में जिसे बोलना चाहिए, जिसे बोल रहे हैं, उसमें gwalior के बारे में कुछ बताएं।
हमारी मातृभाषा में।
हाँ,
gwalior के बारे में बताओ।
gwalior के बारे में बताओ, कुछ भी बताओ।
gwalior के बारे में, gwalior हमारा प्रदेश है, हमें इसके बारे में सोचना चाहिए। हमें इसके बारे में काफ़ी विचार करना चाहिए। अलग अलग प्रक्रियाएँ जो चल रही हैं, कुछ काम ख़राब हो रहे हैं, जिस प्रकार से कुछ कुछ सुविधाएँ उपलब्ध नहीं हैं, जैसे कई कई जगह पे रोड ख़राब हैं, कहीं सीवर जैम है, ये सब हमें सही करवाने चाहिए। इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी चाहिए।
कुछ लाल किले के बारे में बताओ, माधवराव सिंधिया के जो यहाँ के जो स्थल हैं उसके बारे में बताएं, कुछ गांव की भाषा में बताएं।
गाँव की भाषा में।
हाँ, जो आपके यहाँ की गांव की भाषा है उसमें बताएं, या आपने हिंदी में बताया, इसमें मैंने नहीं पूछा। जो यहाँ की बोले जाने वाली भाषा है जिसे आप लोग बैठ के बोलते हो, उस भाषा में बताओ।
<laughs>
हाँ हाँ,
बताओ बताओ।
उस भाषा में बताओ, दुनिया और भी बच्चे सुनेंगे, उन्हें बड़ा अच्छा लगेगा।
देहाती भाषा।
उसी भाषा में बात करनी है।
हाँ, उस भाषा के लिए तो हम ढूंढ रहे हैं यहाँ।
हमें अपने gwalior के सभी कार्यों को सुधारना चाहिए, जैसे यहाँ सीवर जाम डरे आते हैं और ये रोडें ख़राब हैं, जिन्हें सही करवाए चाहिए और वो काम देखवे चाहिए। ये जनता परेशान है ताए देखें नेक सुधारें जा काम है नेक।
हाँ, ये है असली भाषा। इस भाषा की खोज में हमने ये नया प्रोग्राम चालू किया है कि जो बच्चा कम से कम अपनी भाषा में बोले। लेकिन हमने ये पाया कि क्लास 8 तक के बच्चे, ये बच्चे इस भाषा को भूलते ही जा रहे हैं, जो हमारी इनकी अपनी संस्कृति है उसे भूलते जा रहे हैं। चलो, बहुत ही अच्छी बात है। आप कुछ और बताओ, बेहतर बताओ, माने यहाँ के gwalior के बारे में इस लैंग्वेज में बताओ
gwalior के बारे में।
कि जहाँ यहाँ पे ये किला है, ये यहाँ पे है, यहाँ पे ये मंदिर है, इन सब बातों को अपनी भाषा में बताओ।
अपनी भाषा में, देहाती भाषा में।
यहाँ हजीरा के ढिंगा किला है अपना gwalior का, उसमें कई राजाओं ने राज्य भी किया। और यहाँ ढिंगाई मंदिर है एक <laughs> दंदरौआ धाम जो मंदिर है, वहाँ कई जने आते हैं, मतलब उनकी कामनाएं पूरी होती हैं तो लोग काम कराते हैं रहते हैं। अलग अलग चीज़ें जमा मतलब टाइल्स वगैरह दे जाते हैं जिनके जैसे जैसे काम भए हैं पूरे। और पढ़ाई के वो काफ़ी सारे सेंटर खुले गए हैं, कोचिंग एक ढिंगाई है यहीं DPM classes और वो चीज़ें हैं। अब धीरे धीरे नेक बढ़ रही है, जहाँ में gwalior की स्थिति नेक सुधर रही है।
बहुत ही अच्छा लगा। और आप भी बच्चों मज़ा लेना, हर तरह की, हर इंडिया के हर लैंग्वेज को आपको हम मज़ा दिलाएंगे। आप इसको ज़रूर सुनना, बहुत ही अच्छा लगेगा। अब दो चार हम जीके की बात कर लें। क्या आपको हमारे पहले प्रधानमंत्री का नाम पता है?
पहले प्रधानमंत्री नेहरू जी,
हाँ, और पहले राष्ट्रपति?
राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी,
<laughs> क्या तुमको दिल्ली के मुख्यमंत्री के नाम पता है?
केजरीवाल जी।
अच्छा, बहुत ही बढ़िया है, इसके नॉलेज अच्छी है। इस बच्चे ने बहुत ही बेहतरीन जवाब दिए। और आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम आपको इसी भाषाओं में आपको हम सिखाएंगे। धन्यवाद। <laughs> ये।